नमस्कार स्वागत है आप सभी का डीडी नियूज के इस खास बुलिटिन एक्सप्रेस हंड़ेट में जहाम आपके रिए लेकर आते हैं राजनीती मनुरंजन से जुड़ी फटा फट खबरें भगवान जगनात की विश्व प्रसिद रत यात्रा आज से शुरू हर साल आशार मास के शुकल पक्ष की दुत्या से रत यात्रा शुरू होती है उडिशा के पूरी में सित भगवान जगनात मंदिर से भव्वे रत यातरा निकाली जाती है जिसमें बड़ी संख्या में भक्त हिस्सा लेते हैं राश्चपती द्रौपती मुर्मू आज पूरी में भगवान जगनात की रत यातरा में शामिल होंगी राश्चपती द्रौपती मुर्मू ने महाप्रभु जगनात जी की रत यातरा के अफसर पर एक्स पर पोस्ट करते हुए देश वासियों को शुप कामनाई दी है प्रधान मसी दरेंद्र मोदी ने पवित्र रत यात्रा के शुभारम पर बधाई धी एक्सपर प्रधान मंत्री ने कहा कि महाप्रभू जगननात का अशिरवाद हम पर सदेव बना रहे एक्सपर प्रधान मंत्री मुदी ने अपने संदेश के साथ एक वीडियो भी साजा किया है केंद्रिये ग्रे और सहकारिता मंत्री अमिशा एमदवाद के श्री जगनात मंदिन में मंगला आरती में शामिल हुए अमिशा ने एक्सपर कहा के महाप्रबू जगनात जी की रत यातरा भारतिये सांस्कृतिक विरासत वसम्रिद्भी को सहजने और नया उतकर्ष प्रदान करने का पुन्ने अफसर है मई केंद्रिय मंत्री नितिन गचकरी ने भी सभी को श्री जगनात रत यातरा की शुब कामनाई दी है गुजरात के मुखे मंत्री भूपेंदर पटेल ने एमदवाद में भगवान जगनात के रत यातरा में शामिल हुए भगवान जगनाच जी की रत यात्रा में शामिल होने के लिए भक्तों की भारी भीड का सेलाब भी देखा गया केंद्रिये स्वास्तेमंत्री और भाजपाद्यक्ष जेपी नडड़ा ने जम्मूर के रगुनात मंदिर में पूजा अर्चना की भगवान जगनाच जी को चड़ाया जाएगा और प्रसाथ के रूप में बाटा जाएगा गुजरात पुलीस ने यात्रा के दुरान किसी भी अप्रिया घटना के होने से रोकने के लिए सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किये हैं सी टीवी कैमरों का भी इस्तेमाल किया जा रहा है केंद्रिय ग्रह और सैकारिता मंतरिया मिश्या आयमदाबाद में आधुनिक मल्ती स्पेशालिटे इसलिम अस्पताल और विद्ध्यार्थी भवन का उध़ाटन करेंगे जमुकश्मीर के कुलगाम जिले में चिन्नी गाम इलाके में चल रही गोलिबारी में पाच आतंगबादी मारे गए हैं कुलगाम मुटभेड में दो जवान भी शहीद हुए हैं पुलिस अधिकारी ने बताया है कि घटना इस्तल पर भीशन गोलिबारी जारी है जिनार कोर कमांडर जमुकश्मीर के मुखे सचेव डी जी पी और सभी रैंक के अभिकारियों ने लांस नायक प्रदीप कुमार और सिपाही प्रमीन जंजाल प्रभाकर को श्रधांजली दी इन दोनों ने ही कुलगाम में जूटी के दुरान सर्वुच्च बलिदान दिया था उपराश्टपती केरल के दोदिवस्ये दौरे पर हैं आज जूसरे दिन उपराश्टपती का कुलम और अश्ट मुडी बैक पॉर्टर्स का दौरा करने का कारिकरम है प्रधान मंत्री मोधी ने आउस्ट्रिया के चांसलर काल्स नहमर को अपनी आगामी आउस्ट्रिया यात्रा के लिए अभाड़ जताया है प्रधान मंत्री मोधी ने एक्स पर लिखा के आउस्ट्रिया का दौरा करना वास्तव में सम्मान की बात है चांस्लर नेहमर ने 9 से 10 जुलाई की पी-म की यात्रा को लेकर उत्सुपता जताते हुए सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट किया था बहुजन समाच पार्टी की प्रमुख मायवती चिन्नई में तमिलनाजू के पार्टी प्रमुख के आमस्ट्रॉंग को शृधांजली दी आमस्ट्रॉंग का पार्थिप शरीर पेरंबूर के एक स्पूल मैदान में रखा गया इसके साथ ही बहुजन समाच पार्टी की प्रमुख मायवती आमस्ट्रॉंग के परिवार से भी मिली मायवती ने कहा कि अभी तक अपराधियों को नहीं पकड़ा गया है इसलिए राज्य सरकार से इस मामले को CBI को सौब देना चाहिए दिली में बीजेपी की आज प्रदेश विस्तारित कारे समयती की बैठक को रही है बैठक में मंडल दिला और प्रदेश स्थर के नेता भाग ले रहे है सूरत में 6 मंजिला इमारत ढहने के बाद खोज और बचाव अभियान चारी है ये हाथसा सूरत के सचिन पाली गाउं में हुआ हाथसे में अब तक 7 लोगों के मारे जाने की खबर है SDRF और SDRF की टीमें बचाव कारे में जुटिव मी है जारकन के देव घर में 3 मंजिला इमारत ढहे गई हाथसे में 2 लोगों की मौत मलबे में 7 लोगों को सुरक्षित निकाला गया मौके पर मौजूद गोड़ा के लोगसभा सांसत निशीकाम दूबे ने बताया है कि रैस्की ओपरेशन का काम जल्दी चुरूर हो गया और लोगों को तेजी से सुरक्षित निकालने का काम चारी है गुजरात के सूरत में DRDO प्रमुक समीर के कामत में सौदेशी एयर इंडिपेंडेंट्ट प्रोपल्शन सिस्टम निर्मान सुविधा मैनुफेक्टिरिंग यूनिट का घूमी पूजन किया भारतिय नौ सेना का P-8I बिमान सबसे बड़ा बहु राश्टिये सैन्य अभ्यास रिम पैक 2024 के लिए अमेरिका के हवाई पहुच चुका है आज अमर्नात यात्रा के लिए जाने वाले तीर्थ यात्रियों का एक और जथा पंथा चौग श्रीनगर बेस कैम्ट से रवाना हुआ केंद्रिय मंत्री डॉक्टर जीतिंदरी सिंग ने प्रधान मंत्री मोती दुवारा शुरू किये गए एक पेड मा के नाम अभियान के तहट पौधा रोपन किया उन्होंने इससे पहले पौधे के साथ अपनी माता जी की मार्मरिक तस्वीरें साचा की उतरपर्देश के फतेपूर जिला और प्रियाग राज के बहरिया ब्लॉक में नीती आयोग दुवारा चलाए जा रहे है संपूर्था भ्यान शुरू किया गया नदिली सित दिली हार्ट में एफपी ओ मेले का आयोजन किया जा रहा है यहाना सिर्फ खादेपदार्थ बलके ग्रह सज्जा के सौदेशी वस्तुएं उचित दाम पर मिल रही है मौसम विभाग ने आज उतरपरदेश के लखनाओं गोड़ा और गोरकपूर समयत 32 दिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है उडिशा और पूरवी राजिस्थान में आज अलग-अलग स्थानों पर भारी से बहुत भारी वर्षा की संभावना है 30 करनाटक में 9 जुलाई तक और आंतरिक दक्षणी करनाटक में आज अलग-अलग स्थानों पर भारी से बहुत भारी बारिश की संभावना है मौसम विभाग के मुताबिक अरुनाचल असम और मेखाले में भी भारी से बहुत भारी बारिश होनी की संभावना है आसम के काजी रंगा राश्टी ये उद्ध्यान में बाड से पानी में डूपने से 90 से ज़्यादा जंगली जानवरों की मौप हो गई है मौसम विभाग में कहा है कि उतराखंड के नौ जन पदों में भारी से बहुत भारी वर्षा के पूर्व अनुमान है और यहां बुलेचन में फिल्हाल लेते हैं एक ब्रेक आप देखते रहिए डीडी नियूज दादी के हाथों का जादू और खुश्बू से महकता घर M.D.H. गरम मसाला असली मसालों से भरा हुमे क्योंकि हर रिष्टा है स्वास से जुड़ा बात जब पीडियों के लिए बनने वाले घर की हो तो जिम्यदारी बड़ी हो जाती है गैलेंट समझता है यह जिम्यदारी अब डबल M.Rips के साथ गैलेंट एडवांस T.M.T. Rebar निर्मान का रियल हीरो राशी की स्कूल फीज, घर का किराया इतनी जिम्यदारी हैं सर पे तुम तो टर्म लाइफ इंशॉरेंस लिए पर नहीं चलेगा और उसी बजार पे एक करोड का टर्म लाइफ इंशॉरेंस सिर्फ 470 रुपे महिने से शुरू और एक्स्प्रेस हट 900 में आपका एक बार फिर से स्वागत है चली शुरूबात करते हैं खबरे फटफट अन्दाथ में जुलाई में सितरमन लगतार सात्वा बजट पेश करके एक नया रिकॉर्ड बनाएंगी और इससे पहले पूर्ब पीम मुराजी दिसाइन लगतार 6 बजट पेश किये थे वित्य मंत्री निर्वना सितरमन 23 जुलाई को लोगसभव में वित्य वर्ष 2024 पेश के लिए पूर्ण बजट पेश करेंगी केंद्रे मंत्री क्रेंडी जुजु ने एक्स पर पोस्ट कर बजट सत्र की तितियों का एलान किया दिली के प्रगती मेदान मेशनिवार से शुरू हुआ 15 वा अंतराश्टिय बी-टू-बी-ट्वाई-एक्सपो 2024 ये दक्षिन एशिया का सबसे बड़ा मेला है चार दिवसी अंतराश्टे खिलोना मेले में 300 से अधिक घरेलू कम्पनियों और अन्य देशों के 100 से अधिक विदेशी खरिदार शिर्कत कर रहे हैं इस मेले के जरिये निर्माताओं, वैपारियों और अंतिम उप्योग करताओं को एक साथ लाने में मदद मिलेगी और मेले में सौदेशी खिलोनों की धूम देखी जा रही है जो चाइना के बासारों को कड़ी टक्कर दे रही है पेचिंग और मंगलादेश की राजधानी धाका के बीच शुरू की जाएगी सीधी उडाने इस कदम से लोगों के बीच आदान प्रदान को बढ़ावा मिलने की उम्मीद है चाइना सदन एयरलाइंस ने धाका में आयोजित एक बैठक में घोशना की है कि वेपंदरा जुलाई से पेचिंग से धाका के लिए सीधी उडान शुरू करेगी बंगलादेश में चीनी राजदूत याओवन ने पेजिंग धाका लाइन प्रमोशन कॉन्फरेंस में कहा है कि चीन और धाका के बीच सीधी उडाने शुरू होने से दोनों देशों के बीच विमाना नेटवर्ट में बृध्धी होगी मुख्यमंत्री हेमन सुरेन ने फेडरेशन और जारकन चैंबर और अफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज की ओड से राची में आयो जेट स्टार्टप कॉन्क्लेव का उद्भाटन किया हेमन सुरेन ने सार्वजनिक कारिकरम में शिर्कत करती हुए कहा है कि हमारी सरकार राज्जे में ज्यादा से ज्यादा निनेश लाने और उद्ध्योग को स्थापित करने के लिए ठोस पदम उठाएगी हिमन सुरेन ने कहा है कि जिन उद्योगों का विस्तार होना था वैसी मटते गए और इसलिए राज्य सरकार उद्योगों की ऐसी गुनियात डालना चाहती है जिसका लाब लोगों को पीडी दर पीडी मिल सके केंदर सरकार ने बिहार में दो स्पेशल एकनॉमिक दोन इस्थापित करने पर दी सहमती बिहार के उद्योग विभात के मंत्री नितीश मिश्रा ने सोशल मीडिया के जरीए दी जानकारी विदीश मिश्रा ने कहा है कि अभी कुछ आपचारिक्ताएं शेष हैं जिन में बयाडा दुआरा भूमी आदी से संबंदित अवेश्चक दस्तवेश कुपलफ्ट कराया जाएगा एवं आगे की प्रक्रिया फून करते हुए बोर्ट ओफ अप्रूबल के समक्ष समिकृत के लिए बेजा जाएगा जून वहीने में 15,000 से अधिक कंप्यों ने भारत में अपनी यूनिट सेट अप करने के लिए पंजी करन कराया है इनमें कई विदेशी कंपनिया भी शामिय है भारत सरकार की ओर से बड़े इंफ्रस्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में निवेश के कार स्टील और सेमेंच की मांग ऊपर जा रही है जिससे नीजी निवेश बढ़ रहा है और रोजगार के अधिक असर लोगों को मिल रहे है FMCG सेक्टर में कंपनियों की राज़स्व विर्धी चालू बित्वर्ष में 9-9 प्रतिशत के बीच रहने कानुमान है क्रिसल रेटिंग ने रिपोर्ट चारी कर कहा है कि चालू बित्वर्ष में अपेक्षित राज़स्व विर्धी को विक्री की मात्रा बढ़ाने के समर्थन मिलेगा क्रिसल रेटिंग ने कहा है कि उतबात खंडों और फर्मों के लिए राज़स्व व्रिद्धी अलग-अलग होगी ग्रामीन माग में सुधार से इस वित वर्ष में F&B खंड में आठ नौ प्रतिशत की व्रिद्धी होनी की संभावना है होम इंटीरियर और किचन डिजाइन में अग्रिणी रैगलो किचन्स ने की बैंगलूरू में अपनी पहली फ्रेंचाई खोलने की घोशना प्रेंचाइज के मालिक विकास ने रैगलो किचन्स के साथ अपनी साजिदारी पर कहा है कि उनके लिए होम डिजाइन के शेतर में अपनी पहचान बनाने का एक बड़ा अफसर है और साथी दक्षिन भारत में एंट्री करना कंपनी के लिए एक बहुत ही मील का पत्थर है फ्रांस में आज संसधिये चुनाव के दूसरे और अंतिम चरण के लिए मतदान होना है और इससे पहले 30 चून को पहले चरण का मतदान हुआ था पहले चरण के मतदान के बाद मैशनल रैली की मरिन वी पैन को बढ़हत मिलती दिखाई दे रही है यूरोपिये चुनावों के नतीजे आने के बाद तीन सबता पहले फ्रांसिसी राश्टरपती मैनियल मैक्तों ने अचानक जल्द चुनाव करवाने की घोशना की थी फ्रांस के संसधिये चुनाव के पहले चरण में रिकॉर्ट मतदान हुआ है इस्थानी ये समया नुसार शाम पाँच बजे तक साथ प्रतिशत मतदान हुआ जो दो साल पहले हुए चुनाव से बीस प्रतिशत अधिक है केनिया के राश्टपती बिलियम रूटो ने देश में उत्पन अस्थिर मोहल के बीच राश्ट को संबोधित किया केनिया में बीते दिनों कई विरोध प्रदर्शन जारी हैं केनिया में नई कर बृद्धी के खिलाब सरकार विरोधी प्रदर्शनों का दौड संसत पर हिंसक हमले के साथ समाफ्ट हुए थे पश्चिम अफ्री की देश नाइजर, माली और बुर्कीना फासो ने साहिल स्टेट्स से गडबंदन के पहले शिकर संबिलन में एक परिसंगी पर हस्ताक शरकी पंदरा सदस्य देशो वाला आर्थिक संगठन इको वास, नाइजर, माली और बुर्कीना फासो को इस शेत्री आर्थिक ब्लॉक से बाहर रखकर उन्हें लोगतांतरिक शासन में लोटने के लिए लगतार आगरे कर रहा है तूफान बेरिल से अब तक 10 लाग से अधिक लोग प्रभावित हो चुके हैं, बेरिल तूफान से जमेका और करेबिया में भीशन तबाही मची हुई है, इस शक्ती शाली तूफान से कई लोगों की मौत हो गई है संयुक्त राष्ट के मानविय सहायता करता राहत कारे में जुटे हुए हैं और लोगों को सुरक्षित इस्थान उपर पहुचाने का काम कर रहे हैं और बेरिल बर्तमान में मैक्सिको की खाड़ी के बाद उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ा है बेरिल की फिर से तेज होने की आशन का जटाई जा रही है सोंबार को ये तुफान अधिक तेजी से टैकसास की ओर बढ़ सकता है हाला कि इसके बाद इस तुफान के कमजोर पढ़ने की पूरी संभावना है नैपाल के विविन इलाकों में भारी बारिश के बाद जल भरवाद देखने को मिल रहा है कई इलाकों में बारिश के बाद बार की स्टिती यहाँ पर पैदा हो गई है और जन चीवन पुरी तरह से परभावित हुआ है राजधानी काटमांडू के अलावा ललितपूर और भगतपूर समयच कई जगाहों पर लोगों को बार जैसी स्टितियों का सामना करना पड़ रहा है रूसी सेना ने यूकरेन की सीमा पर दक्षिनी बेलगो रोड और पुरुक्ष शेत्र में साथ-साथ यूकरेनी जोन्स को मार गिराने का दावा तिया है पुरुक्ष शेत्र के गवर्नर अलेक्सी सिम्रनोब ने बताया है कि यूकरेनी सेना ने शनिवार को दिन भर में लगभग दस गाओं पर गोलिबारी की रोसी रक्षा मंत्राले ने यूकरेन के डोनेस्टिक शेत्र के सोकिल गाओं पर निरंतरन करने का भी दावा किया है मैं यूकरेनी अधिकारियों के मताविक दक्षिनी खेरसौन शेत्र में शनिवार को रोसी गोलिबारी में तीन लोगों की मौत हो गई भारत और जिंवावे के बीच पांच मैच की टी ट्वेंटी सिरीज का दूसरा मुकाबला आज शाम हरारे में खेला जाएगा और इससे पहले शनिवार को खेले गए पहले टी ट्वेंटी में जिंवावे ने भारत को तेरा रंग से हरा दिया हर्बन प्रीक कौर 19 जुलाई से श्री रंका में होने वाले महीला टी ट्वेंटी एश्या कप के लिए भारतिये टीम की अगवाई करेंगी सुनिती मंधाना को उप कप्तान बनाया गया है भारत और दक्षिन अफ्रीका की महीला क्रिकेट टीम के बीच आज चिन नई में दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा कनाड़ा ओपन वैल्विंटन में भारत के प्रियांशू राजावत ने जीत का सफर सेमी फानल में समाप्थ हो गया है फ्रांस के अलेक्सी लानियर ने प्रियांशू को सीधे गेम्स में 27-23 से हरा कर सेमी फानल में जगा बनाई विम्मिल्डल के महीला एकल में शीश वरियत अपराथ इगा श्वातने के तीसरे दौर में हार से बाहर हो गई है श्वातने का को यूलिया ने हराया और यहाँ और यहाँ बुलिचन में रुपते हैं छोटे से ब्रेक के लिए हम चल थाते हुए अब यहाँ जगाँ जगाँ प्राकरतिक हल्दी मिर्ची धन्या नहीं मिर्ची धन्या हल्दी MGH ज़ादा उपच और भरपुन मुनाफ़ा भी दोनों बेलेगे टोरी से एक हाथ में खर्पतवार की हार और दूसरे हाथ में ज़ादा पैदावार संगे आयायल के ट्रैक्टर ब्रैंड का टोरी अब खर्पतवार होगा हक्का बक्का बड़ेगा मक्का वो मिस्व विकास की फाइल आप पॉलिसी बजार माम आपका हेल्थ इंशुरेंस क्लीम अप्रूव हो गया अब आप सर को घर ले जा सकते हैं क्लीम के टाइम पे हमेशा आपकी हल्प को तयार पॉलिसी बजार एक करोड का हेल्थ इंशुरेंस सिर्फ 390 रुपए महीने से शुरूव और ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है एक्स्प्रेस हंड्रेड में देखते हैं खबरे फटा फटा अंदास माईला इकल में चौथी वरियत अपराप्त अलीना साइबा कीना ने आसान चीट के साथ अंतिम्सूला में जगा बनाई माईला इकल में युक्रेन की अलीना स्वतलीना ने भी अंतिम्सूला में पहुच कई हैं उन्होंने तीसरे दौर में दसवी वरियत अपराप्त अनस जॉब यॉर को 6-1-7-6 से शिकस्ती चीन की वांग जिनियू ने शांदार प्रदशन करते हुए चौथ य दौर में जगा बना ली है उन्होंने तीसरे दौर में हैरिट डार्ट को तीन सेट में 2-6-7-5-6-3 से शिकस्ती पुरू शेकल में नुवाग जोकोविच ने तीसरे दौर में आस्ट्रेलिया के अलेक्सी पोपरिली ने को 6-4-6-3-6-4-7-6 से हराया चौथी वरियत अपराप जर्मनी के अलेक्सेंटर जवरेव ने तीसरे दौर में ब्रिटेन के कैमरन नूटी को शिकस्ती रोहन भोपन्ना और मैथियो एडबन की जोड़ी विमिल्टन से बाहर हो गई है भोपन्ना और एडबन की जोड़ी को पुरुश्य यूगल के दूसरे दौर में जर्मनी की जोड़ी ने हराया इंगलाइड ने यूरो कप के सेमी फैनल में जगा बना ली है रुमान्चा क्वाटर फैनल में इंगलाइड ने सुर्ज़र लैंट को पैनल्टी शूट आउट में पांच तीन से हराकर अंतिम चार में प्रवेश किया निर्धार इस समय तक दोनों ही टीमे एक-एक की बराबरी पड़ थी सेमी फैनल में इंगलाइड का सामना निदलाइड से होगा एक अन्य क्वाटर फैनल में निदलाइड ने तुर्किये को दो एक से हराकर सेमी फैनल में प्रवेश किया म्यूजिकल इंडस्ट्री के दिमिस्ट्रिकल नोमेड ने कहे जाने वाले दिगज सिंगर केलाश खेर का आज अपना 51 जन दिन बना रहे हैं करन जोहर ने कहा है कि फिल्मों में बहुत खर्चे होते हैं और साथ ही स्टार्स इतनी ज्यादा फीस मांग लेते हैं कि संतुलन बिगड़ जाता है 12 जुलाई को सिनमा धरों में अक्षे कुमार की फिल्म सरफिरा रिलीज होने वाली है जो के तमिल भाषा की पिक्चर सुरराई पर तुरू कया हिंदी रिमेक है अक्षे कुमार ने पंजाबी सिंगर ग्लोरी बावा की आर्थिक तौर पर मदद की है आर्थिक तंगी से जूच रही ग्लोरी बावा ने सोशल मीडिया पर सरकार से मदद मांगी थी फिल्म किल बॉक आफिस पर कर रही है शांदार प्रदेशन फिल्म ने तीस्टे दिन सरसट अशारिया एक करोण रुपे की कमाई की है बिग बॉस सत्रा के कंटेस्टेंट पहल का यानि के सनी एक खदरनाक हास्ते का शिकार हो गए हैं जिसके बाद यूटूबर को अस्पताल में भड़ती कराए गया दरसल ये हाथसा गैस बलून के बलास्ट होने से हुआ है अर्मान मलिक की पतनी पाइल मलिक बिग बॉस ओटिटी में बिकन के बारे में महमान बन कर आई हैं और जहां उन्होंने घर वालों के सामने विशाल पांडे की नियत का परदा फाश किया है टीवी एक्टरेस सहीना खान ब्रेस्ट कैंसर की तीसरी स्टेज़ पर है और उनका इलाज चल रहा है और इस बीच उन्होंने कहा है कि मेरे शरीट पर आई निशानों को मैसु भी कार करती हूँ क्योंकि ये पहला साइन है कि मैं लाइफ में आगे बढ़ रही हूँ बॉलिवूट के दिगज एक्टरेस दीनतमान ने 72 साल की उमर में स्कूल ड्रेस पहन कर अपने स्कूली दिनों को याद करते हुए इंस्ट्राग्राम पर एक पोस्ट किया है नाग अश्मीन द्वारा निर्देशित फिल्म कल की 28 अठाइस अन्वे एडी ने नौ दिनों में वर्ल्ड वाइड आठ सो करूर रुपे से अधिकी कमाई कर ली है बॉलिवुज के महानायक अमिताब बच्चन ने फिल्म कल की 28 अठाइस अन्वे एडी की सफलता के बाद सोशल मीजिया पर फैन्स के प्रती आभार जटाया है और एक्सप्रेस न्यूस में फिल्हाल इतना ही हमें दीजी इजासत नमस्कार लेकिन आप देखते रहिए जीजी न्यूस